सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोडे स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में। देखिएगा आज का जो वीडियो है वो सिर्फ 15 मिनट का होगा और आप सभी पूरा फोकस्ड होके अच्छे मन से अगर इस वीडियो को 15 मिनट कंप्लीटली देखते हो तो मैं यकीन के साथ बोल सकता हूं आपका जो ड्रिल का जो टॉपिक है ना वो सारा का सारा टॉपिक कवर हो जाएगा। फिर से आपको ड्रिल के बारे में कई और जगह से पढ़ने की जरूरत नहीं होगी। जितने भी ड्रिल के ऊपर जो हर साल आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे वो सारे के सारे क्वेश्चन हम आज की इस 15 मिनट की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो इसलिए सभी कैडेट्स अच्छे से फोकस्ड होकर सिर्फ 15 ही मिनट आप सभी को देखना है और मैं यकीन के साथ बोल सकता हूं कि फिर से आप सभी को किसी दूसरे जगह से ड्रिल के बारे में पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो चलिए बिल्कुल हम आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो उससे पहले मैं छोटा हो जाता हूं यहां से, ठीक है, ताकि आप सभी को और अच्छे से दिखाई दे। तो चलिए मैं बहुत ही छोटा हो जाता हूं, ठीक है, ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। आप अच्छे से इसका स्क्रीनशॉट भी लेते जाइए और अच्छे से पढ़ते जाइए। तो चलिए बिल्कुल आज की हमारा ये छोटा सा वीडियो हम स्टार्ट करते हैं, जो कि हम ड्रिल के बारे में सभी चीजें आज हम जानने वाले। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपके एग्जाम में ड्रिल के बारे में पूछा जाएगा। चाहे आप एनसीसी के बी सर्टिफिकेट के कैडेट हो चाहे सी के कैडेट हो, दोनों भी कैडेट अच्छे से फोकस्ड होके बिल्कुल वीडियो को देखो, क्योंकि यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में हर साल पूछे जाते हैं। तो ड्रिल पहला, सबसे पहला क्वेश्चन आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। तो ड्रिल कितने प्रकार की होती है? तो भैया ड्रिल कितने प्रकार की होती है? तो ड्रिल दो प्रकार की होती है, एक होती है ओपन ड्रिल, दूसरी होती है क्लोज ड्रिल। तो उसके बाद में दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे बनता है कि विश्राम पोजीशन में एडी टू एडी का फासला कितना इंच होता है? तो विश्राम पोजीशन में एडी टू एडी का फासला 12 इंच का होता है, आप सभी को पता ही है। उसके बाद बात करते हैं कि सावधान पोजीशन में दोनों पैरों के पंजों का कोण कितना होता है? तो जो सावधान पोजीशन होती है तो दोनों पैरों के पंजों के बीच में जो कितने का कोण बनता है, कितने डिग्री का कोण बनता है, तो 30 डिग्री का कोण बनता है, ये आप सभी को पता है, ठीक है। चलिए उसके बाद बात करते हैं फील्ड एरिया में किए जाने वाले ड्रिल को कौन सी ड्रिल कहते हैं, या फील्ड में की जाने वाले ड्रिल को कौन सी ड्रिल कहते हैं? तो हम उसको ओपन ड्रिल कहते हैं, आप सभी को भी पता ही है। चलिए उसके बाएं अथवा दाएं मोड़ में हम कितना डिग्री घूमते हैं, ठीक है, बाएं अथवा दाएं में, बाएं अथवा दाएं मोड़ में हम कितना डिग्री घूमते या कितना डिग्री मुड़ते, तो 90 डिग्री मुड़ते, ठीक है। या बाएं घूमेंगे तो हम 90 डिग्री घूमेंगे, या दाएं घूमेंगे तो भी हम 90 डिग्री घूमेंगे। तो पीछे मुड़ की कार्यवाही में कितना डिग्री का कोण बनता है? तो भैया पीछे मुड़ जब हम होते हैं तो कितने डिग्री में मुड़ते हैं पीछे, पूरा टर्न पीछे मुड़ में हम 180 डिग्री में मुड़ते हैं, ठीक है। यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में 2020 में पूछे गए थे, इसलिए सभी कैडेट्स इसको अच्छे से याद रखिए, ठीक है। ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए वाले हैं।
ठीक है, तो चलिए उसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं। तो तेज चल के आदेश पर सबसे पहले कौन सा पैर निकलता है? तो भैया जब तेज चल का जब वर्ड ऑफ कमांड आपको दिया जाता है तो सबसे पहले कौन सा पैर निकलता है? तो बायां पैर निकलता है, आप सभी को अच्छे से पता ही है। चलिए उसके बाद बात करते हैं कि निकट लाइन में कितना इंच तथा ओके खुली लाइन में कितना इंच तथा निकट लाइन में कितने का फासला होता है। तो खुली लाइन में जो है वो डेढ़ सौ इंच का फासला होता है तथा निकट लाइन में जो है साठ इंच का फासला होता है। तो यहाँ पे सिक्सटी इंच और यहाँ पे एक सौ पचास, मतलब कि डेढ़ सौ इंच, ठीक है, ये सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, ये ऑफिशियली आंसर शीट है, आप याद रखिए इस बात को भी। चलिए तो उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आपके Exam में पूछा जाता है कि ड्रिल क्या है, व्हाट इज ड्रिल. ये क्वेश्चन हर साल तो पूछा जाता है, आप सभी को भी पता है। ठीक है, ड्रिल की परिभाषा लिखो, ये क्वेश्चन दो तीन तरीके से पूछा जाता है। ड्रिल क्या है, ड्रिल की परिभाषा क्या है, ड्रिल से आप क्या समझते हो, ठीक है, दो तीन तरीके से पूछा जाता है। तो ड्रिल की परिभाषा क्या है? तो ड्रिल एक अनुशासन की नींव है, आप सभी को पता है। किसी प्रोसीजर को क्रमवार और उचित तरीके से अनुकरण करने की कार्यवाही को ही हम ड्रिल कहते हैं। किसी प्रोसीजर को क्रमवार और उचित तरीके से अनुकरण करने की कार्यवाही को ही हम ड्रिल कहेंगे, जो कि दो मार्क के लिए क्वेश्चन आपके Exam में पूछा गया है। चलिए उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो भैया ड्रिल के उद्देश्य लिखो, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ड्रिल के उद्देश्य क्या, ड्रिल का उद्देश्य क्या क्या है, ठीक है, हर साल आपके बी और C Certificate के Exam में ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो ड्रिल के उद्देश्य लिखो, एम ऑफ ड्रिल। तो ड्रिल का उद्देश्य है कैडेट में अनुशासन की भावना जागृत करना, ठीक है, कैडेट्स में डिसिप्लिन नाम की जो क्वालिटी होती है, ठीक है, वो इंकलकेट करना उसके अंदर, ठीक है, कैडेट्स में अनुशासन सिखाना। उसके बाद में कैडेट्स को ड्रेस, ड्रेस पहनना तथा चलना फिरना सिखाना, ठीक है। तो कैडेट्स को अपनी वर्दी किस तरीके से पहननी चाहिए, अपना जो फॉर्मल ड्रेस है वो किस तरीके से पहनना चाहिए, ठीक है, चलना किस तरीके से चाहिए, वो भी कौन सिखाती है, तो ड्रिल सिखाती है, ठीक है। उसके बाद में कैडेटों को कमांड कंट्रोल सिखाना, तो कमांड कंट्रोल आप कहां से सीखते हो, तो ड्रिल से ही सिखाते हैं। इसलिए एक ड्रिल का एक वेरी इंपॉर्टेंट उद्देश्य है जो कि आपको कमांड कंट्रोल सिखाना है कैडेट्स को। उसके बाद कैडेटों को मिलजुल कर कार्य करने की आदत डालना, तो आप मिलजुल कर कब रहोगे, जब आप ड्रिल में जाते हो तो सभी लोग आपस में मिलजुल के रहते हो, आप सभी को ड्रिल में सिखाया जाता है कि सभी के साथ मिलजुल कर रहना है। तो ये कहां से आपको सिखाया जाता है, तो ये ड्रिल से ही सिखाया जाता है, इसलिए एक ड्रिल का एक वेरी इंपॉर्टेंट वाला एम है, उद्देश्य है। उसके बाद में कैडेटों में स्फूर्ति एवं आत्मबल का विकास करना, कैडेट में जो स्पिरिट है और साथ में जो उसके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है वो डेवलप करने का काम जो है कौन करती है, तो ड्रिल करती है। इसलिए ये पांच ड्रिल के उद्देश्य है जो कि पांच मार्क के लिए आपके Exam में पूछे जाते हैं, ठीक है। I hope कि आपको ये सभी चीजें अच्छे से समझ में आ रही है। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बनता है कि ड्रिल के वसूल क्या है। तो भैया ड्रिल के <coughs> ड्रिल के सिद्धांत क्या है, प्रिंसिपल्स ऑफ ड्रिल, ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा। या ड्रिल के वसूल क्या है, तो ड्रिल के तीन वसूल, एक होता है मजबूती, उसके बाद में चुस्ती, फिर होता है तालमेल, ठीक है, मजबूती, चुस्ती और तालमेल, ठीक है।
याद रखिए सभी कैडेट्स, मजबूती, चुस्ती और तालमेल, ठीक है, जिसको हम बोलेंगे स्मार्टनेस, स्टेडीनेस और कोऑर्डिनेशन, ठीक है। तो ये ड्रिल के तीन सिद्धांत है, आप सभी को पता होना चाहिए। चलिए, I hope कि आप सभी को ये सभी चीजें अच्छे से समझ में आ रही है। अगर समझ में आ रही है तो सभी कैडेट्स एक बार लाइक बटन दबा दीजिए ताकि मैं भी मोटिवेट होता रहूं। सभी लोग एक बार लाइक बटन दबा दीजिए। चलिए उसके बाद बात करते हैं कि ड्रिल की बुरी आदतें लिखो। भैया ड्रिल की बुरी आदतें क्या क्या है, ठीक है, जो कि पांच मार्क के लिए क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है। तो ड्रिल की बुरी आदत है आंखों को घुमाना, ठीक है, ये बहुत बड़ी एक बुरी आदत है। हम क्या करते हैं, आंखों को इधर उधर घुमाते हैं, ठीक है। ड्रिल के दौरान हमें नहीं करना है, आंखों को नहीं घुमाना है, ठीक है। उसके बाद में पाँव को घसीट कर चलना, तो हमें पाँव को घसीट कर चलते हैं, ठीक है। हम जो है हमारी जो एड़ी है ना वो सीधी तरीके से नहीं उठाते, हमारे पाँव को ना सीधी तरीके से नहीं उठाते, हम वही के वही वही के वही जो है पाँव को घसीट कर चलते हैं, ठीक है। गधे के जैसे ना घसीट कर कौन चलता है, तो गधा आप सभी को पता है घसीट कर चलता है, तो हम भी गधे के जैसे ना पाँव को घसीट कर चलते हैं, तो हमें घसीट कर नहीं चलना है, ठीक है। हमें जो है एड़ी पूरी तरीके से उठानी है, पाँव को पूरी तरीके से ऊपर उठाना है, ठीक है, पूरा पाँव को ऊपर उठाना है, ऐसा नहीं कि सिर्फ घुटनों से ही सीधा ये ऊपर उठा, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। तो इसलिए एक ड्रिल की बुरी आदत हो जाएगी, आपको पता होना चाहिए। उसके बाद में फुदकना है, वो कूदना, ठीक है, एडियो का टकराना, बूट के अंदर उंगलियों को हरकत देना, ठीक है। जब भी आप ड्रिल के समय या ड्रिल के दौरान जब आप होते हो तो आप क्या करते हो, जब आपको सावधान या विश्राम पोजीशन में ज्यादा देर अगर आपको आ, उसी पोजीशन में अगर आपको आ, रखा जाता है, ठीक है, ज्यादा देर तक, तो आप क्या करते हो, तो उंगलियों में बूट में ही ना उंगलियों को हिलाना स्टार्ट कर देते हो, ठीक है। जो भी आप बूट पहन के रहते हो तो क्या करते हो, बूट में ही उंगलियों को हिलाना, हरकत देना स्टार्ट कर देते हो। तो ये नहीं करना है क्योंकि ये ड्रिल की बुरी आदतें मानी जाती है। तो ये पांच ड्रिल की बुरी आदतें आप सभी को पता होना चाहिए, जो कि पांच मार्क के लिए आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए आप सभी को मैं एक बात बता दूं कि जिनकी भी पढ़ाई अभी तक नहीं हुई है उनका एग्जाम अभी कुछ ही दिनों में आने वाला है। बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं उनकी पढ़ाई अभी तक बिल्कुल भी नहीं हुई है, लेकिन उनका जो एग्जाम है ना अभी कुछ ही दिनों में आने वाला है, पांच छह दिनों में, सात आठ दिनों में। तो आप सभी को ना ये mission NCC model question paper ना बिल्कुल हेल्प करेंगे आपका एग्जाम क्लियर करने में, ठीक है। जो कि आप आपके स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। आपका जो एग्जाम होगा ना बी और सी सर्टिफिकेट का, सेम उसका जो पैटर्न होगा सेम इसी तरीके से होगा, सेम इसी तरीके से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे, लेकिन एक मॉडल क्वेश्चन पेपर है, आप जो है इस बात को भी याद रखिए, ठीक है। आपके स्क्रीन के ऊपर आपको सभी चीजें दिखाई दे रही है, लेकिन एक पेड कोर्स है, इसके लिए आपको पेमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। एक पेड कोर्स है, अगर आप बी सर्टिफिकेट के कैडेट हो तो बी सर्टिफिकेट के कोर्स में आप सभी को मिलेंगे टोटल आठ क्वेश्चन पेपर। जी हाँ, टोटल ऐसे कैसे आपको आठ क्वेश्चन पेपर मिलेंगे, साथ में आपको मिलेंगे उनके आठ आंसर शीट, ठीक है, दो प्रैक्टिकल पेपर, छह टॉपिक वाइज नोट्स, एक क्विज टेस्ट और एक क्वेश्चन बैंक जिसमें 270 से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इतना भी सब कुछ आप ये सारी की सारी चीजें अगर आप पूरा परफेक्ट करके जाते हो ना, तो मैं यकीन के साथ बोल सकता हूं आप आपके बी सर्टिफिकेट के एग्जाम में ए ग्रेड से पास हो गए, मैं यकीन के साथ बोल सकता हूं। लेकिन आप सभी को इतनी सारी चीजें आप सभी को पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो इस कोर्स को परचेस करने के लिए तो मैंने नीचे मैंने व्हाट्सएप नंबर दिया है, उस व्हाट्सएप नंबर पे आप सभी को हाई MISSION NCC इस तरीके से एक मैसेज भेजना होगा। और बी सर्टिफिकेट की कोर्स की जो फीस है वो वन नाइनटी नाइन रुपीज है, एक सौ निन्यानवे रुपए है, ठीक है। अब बात करते हैं अगर आप सी सर्टिफिकेट के कैडेट हो, कुछ ही दिनों में, पांच छह दिनों में आपका एग्जाम आने वाला है, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आते हैं, क्या क्या पढ़े, तो भैया ये मॉडल क्वेश्चन पेपर ना आपको बिल्कुल हेल्प कर रहे हैं, बिल्कुल हेल्प करेंगे, मैं यकीन के साथ बोल सकता हूं, ठीक है। इस मॉडल क्वेश्चन पेपर में वही सारे क्वेश्चन है जो हर साल आपके एग्जाम में पूछे गए हो, ठीक है। तो सी सर्टिफिकेट के कोर्स में आप सभी को मिलेंगे टोटल दस क्वेश्चन पेपर, जी हाँ टोटल दस क्वेश्चन पेपर, उनके दस आंसर शीट, फिर आपको मिलेंगे दो प्रैक्टिकल पेपर, छह टॉपिक वाइज नोट्स, एक क्विज टेस्ट और एक क्वेश्चन बैंक, जिसमें दो सौ सत्तर से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि हर साल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। और सी सर्टिफिकेट की कोर्स की जो फीस है वन नाइनटी नाइन रुपीज है, एक सौ निन्यानवे रुपए। अगर आप सभी इंटरेस्टेड हो इस कोर्स को परचेज करने के लिए तो मैंने नीचे व्हाट्सएप नंबर दिया है, उस व्हाट्सएप नंबर पे आप सभी को हाई MISSION NCC इस तरीके से एक मैसेज भेजना होगा। तब बहुत सारे बच्चों के मन में एक डाउट है कि सर हम पेमेंट कैसे करें, आ, पेपर हमारे पास आएंगे कैसे, तो ये डाउट अभी क्लियर करेंगे। तो पेमेंट्स के लिए आपके पास डिजिटल पेमेंट्स मोड है, जैसे कि फोन पे, गूगल पे, पेटीएम, भीम पे और व्हाट्सएप पे, ठीक है। इन डिजिटल पेमेंट माध्यम के द्वारा आप आपका पेमेंट कर सकते हो। जैसे ही आपका पेमेंट सक्सेसफुल होता है उसका स्क्रीनशॉट निकाल के इसी नंबर पे भेज देना है। कुछ ही समय में जो आपके पेपर, आपके नोट्स, आपके क्विज टेस्ट, आपके क्वेश्चन बैंक, ये सारे के सारे आपके व्हाट्सएप पे आएंगे, पीडीएफ फाइल पे आएंगे, ठीक है। और पेपर का जो लैंग्वेज है वो हिंदी होगा, इस बात को भी याद रखिए, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चों के मन में क्या होता है कि डाउट आता है, क्या डाउट है कि सर इसकी जो फीस है वो बहुत ज्यादा है, एक सौ निन्यानवे रुपए, ठीक है, एक सौ निन्यानवे। सर हैंडबुक की जो फीस है वो इससे भी कम है, ठीक है, ये इतने रुपए में तो हैंडबुक आ जाएगी। तो भैया हैंडबुक अलग चीज है, ये मॉडल क्वेश्चन पेपर अलग चीज है, ठीक है। आप एक सौ निन्यानवे रुपए आप दे रहे हो, स्पेंड कर रहे हो, ठीक है, खर्च कर रहे हो, एक सौ निन्यानवे रुपए पेड कर रहे हो, तो अब भैया आपको कुछ वैसी तो क्वालिटी वाली चीज मिलने वाली है, ठीक है। ऐसा तो नहीं कि बिना क्वालिटी वाली चीज मिलने वाली है। एक सौ निन्यानवे जब आप खर्च कर रहे हो तो उसमें आपको बहुत सारी क्वालिटी वाली चीज मिलने वाली है, ठीक है। जब आप एग्जाम में जाओगे ना, जब आप एग्जाम में जाओगे तो जब आप इन मॉडल क्वेश्चन पेपर को अच्छे से याद रख के जाओगे ना, तो फिर आपको समझ में आएगा तब एग्जाम के समय में कि अच्छा था कि तब मैंने उस मॉडल क्वेश्चन पेपर को, mission NCC model question paper को मैंने अच्छे से याद रखा, मैंने उसमें के सारे क्वेश्चन किए, तभी मैं जो है मेरा एग्जाम जो है मैं अच्छे से लिख पा रहा हूं टाइम मैनेजमेंट के साथ, ठीक है। ये आपको ये मॉडल क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलेगा, ठीक है। आप एक सौ निन्यानवे रुपए जब आप खर्च कर रहे हो तो उसमें आपको कुछ ऐसी चीज मिलने वाली है जो कि आपके एग्जाम के लिए आपको बहुत फायदेमंद होने वाली है, ठीक है। ऐसा तो नहीं है, ठीक है। तो अगर इंटरेस्टेड हो तो कर सकते हो, कोई जबरदस्ती नहीं है, फोर्स नहीं है, कंपलसरी नहीं है, ठीक है। इंटरेस्टेड हो तो करिए, ठीक है। तो व्हाट्सएप नंबर तो आपको दिया है, आप हाई MISSION NCC भेज सकते हो। अगर आपका कोई भी डाउट्स होता है क्वेश्चन पेपर के रिलेटेड, कुछ समझ में नहीं आता है, तो आप मेरे साथ व्हाट्सएप पे कॉल कर सकते हो, ठीक है। मैं व्हाट्सएप पे आपका कॉल रिसीव करूंगा और आपको जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए वो तुरंत दे दूंगा, ठीक है। लेकिन ज्यादा मिनट तक मैं बात नहीं कर सकता हूं, कुछ ही एक दो मिनट तक आपको मेरे साथ बात करने का मौका मिलेगा, ठीक है। तो चलिए हमारे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
इंटरेस्टेड हो तो करिए, जबरदस्ती नहीं है। चलिए, और मैंने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है, उस व्हाट्सएप ग्रुप में मैं ये सारे आज जो भी मैं पढ़ा रहा हूं ना, ये सारे के सारे जो पीडीएफ्स हैं मैं वो, उस व्हाट्सएप ग्रुप में मैं भेज देता हूं। अगर आप सभी उस कोर्स को परचेस करेंगे तो आपको भी उस व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होने का मौका मिलेगा। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ड ऑफ कमांड कितने प्रकार के होते हैं, जो कि दो मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा जाता है। तो वर्ड ऑफ कमांड कितने प्रकार के होते हैं आप सभी को पता ही है, चेतावनी है और एक कार्यकारी है। तो चेतावनी को हम कॉशनरी कहते हैं इंग्लिश में और कार्यकारी को हम एग्जीक्यूटिव कहते हैं, ठीक है। चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। तो ड्रिल की शुरुआत किसने एवं कब किया था? भैया वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो ड्रिल की शुरुआत किसने और कब किया था, ठीक है, ड्रिल की शुरुआत किसने और कब किया था? तो ड्रिल की शुरुआत जो है 1666 में, 1666 में जनरल ड्रॉल ने किया था। तो भैया जनरल ड्रॉल कहाँ के थे? तो जनरल ड्रॉल जर्मनी के मेजर जनरल थे, ठीक है। तो ड्रिल की शुरुआत 1666 में हुई, जो कि मेजर जनरल ड्रॉल ने जर्मनी में की थी। कहां पे की थी? तो जर्मनी में की थी। कहां पे? तो सबसे पहले ड्रिल की शुरुआत किस देश में हुई, किस कंट्री में हुई? तो जर्मनी में हुई। और किसने की? तो मेजर जनरल ड्रॉल ने की। कब की? तो 1666 में की। तो याद रखिए सभी कैडेट्स, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहां से आपके एग्जाम में पूछा गया था कि ड्रिल कितने प्रकार की होती है। तो भैया ड्रिल दो प्रकार की होती है, एक होती है ओपन ड्रिल, दूसरी होती है क्लोज ड्रिल। तो अब ओपन ड्रिल हम किसे कहते हैं? जो ड्रिल फील्ड एरिया में कराई जाती है उसी को ही हम ओपन ड्रिल कहते हैं, ठीक है। और जो ड्रिल क्लोज परेड ग्राउंड पे या किसी शांति क्षेत्र में रहते हुए कराई जाती है उसी को हम क्लोज ड्रिल कहते हैं। तो ओपन ओपन ड्रिल जो है वो ऑब्वियस सी बात है, जो फील्ड एरिया में जहां पे बहुत बड़ा ग्राउंड होगा, ठीक है, वहां पे जो ड्रिल कराई जाती है उसको हम ओपन ड्रिल कहते हैं। और क्लोज ड्रिल कहां पे, क्लोज ड्रिल किसे कहेंगे? जो ड्रिल किसी शांति क्षेत्र में रहते हुए किसी परेड ग्राउंड पे कराई जाती है तो उसको हम क्लोज ड्रिल कहते हैं। आप सभी आपके कॉलेज में, आपके बटालियन में, आपके यूनिट में, आपके कंपनी में जो ड्रिल होती है ना, आप सभी के कंपनी में, आपके बटालियन में जो ड्रिल होती है वो कौन सी ड्रिल होती है? तो वो क्लोज ड्रिल होती है, याद रखिए, ठीक है। आपके जो कॉलेज में, आपके बटालियन में, आपकी यूनिट में जो ड्रिल आपको कराई जाती है उसको कौन सी ड्रिल हम कहेंगे? तो उसको क्लोज ड्रिल कहेंगे। तो क्लोज का मतलब छोटा, ठीक है, छोटी, अगर छोटे परेड ग्राउंड में अगर जो ड्रिल हम करते हैं उसको क्लोज ड्रिल करेंगे, और ज्यादा से ज्यादा बड़ा परेड ग्राउंड होता है तो वहां पे जो ड्रिल कराई जाती है उसको हम ओपन ड्रिल कहते हैं, ठीक है, जो कि चार मार्क के लिए आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए उसके बाद में नेक्स्ट, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो, जो कि चार मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा जाता है। तेज चलते समय कदम की दूरी, कदम से कदम की दूरी कितनी इंच होती है? तो तेज चलते समय कदम की कदम की दूरी, कदम से कदम की दूरी कितनी होती है? तो थर्टी इंच की होती है, तीस इंच की होती है, ठीक है। उसके बाद में बड़ी बड़ी परेडों में जब वीआईपी परेड का निरीक्षण करने करता है तो कौन सी कार्यवाही की जाती है? तो भैया तब खुली लाइन की कार्यवाही की जाती है, ठीक है। उसके बाद में बात करते हैं कि राष्ट्रपति के गार्ड ऑफ ऑनर देने के लिए कितने कैडेट्स की संख्या होती है। जब हम राष्ट्रपति को सम्मान गार्ड देते हैं, गार्ड ऑफ ऑनर देते हैं, तो कितने कैडेट्स की संख्या होती है? तो 150 कैडेट की, 150 कैडेट की संख्या होती है, इस बात को भी याद रखिए, ठीक है, जो कि तीन फाइल में होती है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं उपराष्ट्रपति एवं पंतप्रधान के सम्मान गार्ड देते समय कितने कैडेट्स की संख्या होती है। जब आप किसी उपराष्ट्रपति को, पंतप्रधान को जब आप गार्ड ऑफ ऑनर दोगे तो कितने कैडेट्स होते हैं? तो 100 कैडेट होते हैं, 100 कैडेट, ठीक है, इस बात को भी याद रखिए। ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो हर साल आपके एग्जाम में पूछे गए थे। I hope कि आपको सभी चीजें और अच्छे से आपको नॉलेज मिला होगा, ठीक है। तो ये सभी चीजें आप अच्छे से रट लीजिए। तो चलिए मिलेंगे बिल्कुल इसी तरीके से एक छोटा वीडियो, नेक्स्ट वीडियो भी लेकर आऊंगा। अगर आप सभी इंटरेस्टेड हो इस तरीके वीडियोस देखने को तो सभी को यस सर लिखना है, ठीक है। और अगर आपको इस तरीके से कुछ और वीडियो चाहिए तो आप सभी को जल्दी से कमेंट बॉक्स में यस सर लिखना है। सभी को, सभी लोग जल्दी जाए यस सर कमेंट में लिखो। अगर आपको इस तरीके से और वीडियो चाहिए तो मैं जल्द से जल्द, अगर हम कमेंट का एम रखते हैं 500 कमेंट अगर इस वीडियो पे अगर आते हैं, ठीक है, यस सर के अगर पाँच से कमेंट अगर इस वीडियो पे आते हो तो मैं तुरंत ही ना एक जल्दी से वीडियो अपलोड कर दूंगा। इसी तरीके से इसका पार्ट टू भी मैं जल्दी से अपलोड कर दूंगा। अगर इंटरेस्टेड हो तो यस सर लिखो, अगर नहीं हो तो कोई बात नहीं है, ठीक है। आ, ठीक है, अब आपने mission NCC model question paper को लॉन्च नहीं किया है तो आप कर लेना, सॉरी लॉन्च नहीं, अगर आपने परचेस नहीं किया है तो कर लेना, काफी इंपॉर्टेंट है। अब मैं यहाँ पे खुलासा नहीं कर सकता हूँ कितने इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आपको वो पेपर में ही पता चल जाएगा, ठीक है। तो कर सकते हो इंटरेस्टेड हो तो। अगर सेशन अगर अच्छा लगा हो तो सभी लोग एक बार लाइक बटन दबा दीजिए ताकि मैं भी मोटिवेट होता रहूं, ठीक है। आ, तो मिलेंगे बिल्कुल ऐसे ही किसी और एक नए वीडियो में। आप क्या करो भैया, एक मैंने नीचे टेलीग्राम का लिंक दिया है, तो आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन हो जाओ जल्दी से, ताकि आपको भी वहां पे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वाली जो क्वेश्चन है क्विजेज वहां पे मिलेगी, ठीक है। टेलीग्राम पे भी जुड़ जाओ आप हमारे साथ। और यहाँ पे देखो कुछ ही समय बाद ना कुछ क्वेश्चन आएंगे, क्वेश्चन वीडियो आ जाएगी, ठीक है। तो इन वीडियोस को देख लो, ये वीडियोस भी आपको बहुत हेल्प करेगी आपका एग्जाम क्लियर करने में। तो बिल्कुल मिलते हैं नेक्स्ट वाली क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा अलविदा। आपका कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। मिलता हूं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।